नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, हिस्ट्री ऑफ मैथमेटिक्स के एक नए वीडियो क्रम में मैं डीपी आप लोगों के सामने हूँ। आइए हम लोग इसमें बात करते हैं कि यूरोप में भारतीय ये जो अंकन प्रणाली थी ये कहाँ तक प्रभावी थी, क्या इफेक्ट डाली। तो इसमें भारतीय अंकों का प्रयोग यूरोप में कब से हुआ ये तो कोई कह नहीं सकता, लेकिन बोथियस की ज्यामिति की पांडुलिपि में भारतीय अंकों का प्रयोग पाया गया है सबसे पहले, ठीक है। इस पांडुलिपियों में से कुछ में शून्य का भी प्रयोग मिलता है। अगर ये पांडुलिपियां प्रमाणिक मान ली जाए तो तो ये माना जा सकता है कि पांचवीं शताब्दी के अंतिम समय काल तक नंबर सिस्टम यूरोप में प्रवेश कर गया था भारत से, ठीक है। लेकिन ज्यामिति की पुस्तक में तो इसका उल्लेख आया और अंकगणित की उसी बोथियस की पुस्तक है जिसमें कोई प्रयोग नहीं आया। तो अब जो भी रहा हूं ये तो माना नहीं जा सकता, ये तो कहा नहीं जा सकता कुछ। एक गैबर्ट नामक फ्रांसीसी भिक्षु 999 के आसपास की बात है, 999 में इन्होंने कुछ वर्णन किया है गैबर्ट ने। तो गैबर्ट के वर्णनों से भी ये स्पष्ट होता है कि ये जो भारतीय अंक हैं ये यूरोप में पहुंच चुके थे। लीवर एबेकी 1202, 1202, इन्होंने एक पुस्तक लिखी, ठीक है। तो इसमें जो है, इस पुस्तक में, लीवर एबेकी नामक पुस्तक में, ये लियोनार्डो के द्वारा लिखी गई थी, लियोनार्डो। तो इसमें जो है भारतीय अंकों का प्रयोग मिलता है, इसमें विधिवत व्याख्या मिलती है। एक और सेवाइल का आइसोडोरस ओरिजिन्स नामक पुस्तक नौ सौ बानवे ईस्वी में, 992, इन्होंने कुछ उद्धरण बताया है कि ऐसा लगता है कि यहाँ पर देखने योग्य बात यह है कि भारतीयों की बुद्धि अत्यंत प्रखर है। अन्य राष्ट्र अंकगणित, क्षेत्रगणित तथा संस्कारी कला में उनसे हीन है।
उनके नौ अंकों से यह स्पष्ट है कि उनका प्रयोग करके वे बड़ी से बड़ी संख्याओं को व्यक्त कर सकते हैं। ये इस व्यक्ति का भी विचार ओरिजिन्स नामक पुस्तक में लिखा गया है। रब्बी बेन एजरा, इन्होंने एक किताब लिखी थी, सिफर हनिस्पर, अंकों की पुस्तक इसका मतलब। इन्होंने भी ये लिखा है कि भारतवर्ष के विद्वानों ने अपने संपूर्ण अंकों को नौ के द्वारा, नौ अंकों के द्वारा विशेषित किया है। ठीक है? पीसा के लियोनार्डो वही है, लीवर एबेकी में इकाई दहाई सैकड़ा का उपयोग आता है। अलेक्जेंडर डिवलाइड डे विलाडाई, अलेक्जेंडर डे विलाडाई 1240 में इन्होंने कुछ लिखा और उसमें क्या हुआ, उसमें ये बताया कि जो अंक विद्या है ये भारतवर्ष में अलगोर नामक एक राजा था, उसने उसने ही अल्गोरिज्म विद्या का आविष्कार किया था और इसमें भारतीयों के दस अंकों के चिन्ह स्पष्ट रूप से उल्लिखित होते हैं। तो इन सब बातों से पता लगता है कि अंक गणित का प्रयोग भारत में प्राचीन काल से होता रहा है और यूरोप के अन्य देशों ने भारत से ही लिया है। अरबों ने भी भारत से ही अंक गणित लिया है। चलिए हम अपनी वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। कल कोई नया वीडियो होगा। नमस्कार। और आप लोगों को से उम्मीद है कि आप लोग हमारा वीडियो लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। धन्यवाद।